Hello everyone, welcome you all at Lokesh sir unlimited study zone. आप सभी का स्वागत है और हम लोग यहाँ पर क्या पढ़ने वाले हैं दोस्तों, हम यहाँ पर चला रहे हैं KVS 2018 का जनरल पेपर का सोल्यूशन, जो कि मैं अभी देख रहा था। भाई साहब अंग्रेजी तो ताबड़तोड़ कह लो भाई साहब, ऐसी अंग्रेजी आई है कि मतलब ये समझो कि जो हिंदी का टीचर अगर देने वाला है पेपर, जो गणित का टीचर अगर पेपर देने वाला है, तो मतलब इतने लेवल की इंग्लिश भाई साहब कैसे करेगा। आपने लिख रखी है जनरल इंग्लिश और दे रखी है भाई साहब स्पेशल इंग्लिश। अभी आप जब पढ़ोगे, मतलब मुझे ये लग रहा है कि ये थोड़ी सी कहीं ना कहीं मैथ वालों के साथ, फिजिक्स वालों के साथ, मैं इंग्लिश वालों के साथ नहीं, जो इंग्लिश मीडियम से हैं शायद उनको भी प्रॉब्लम थोड़ी सी जाएगी, बट जो हिंदी मीडियम के बच्चे हैं जिनको इतना नहीं आता है, जिनका लेवल इतना नहीं होता है, तो भाई साहब मेरी जिन जिन वीडियो से ये लोग पढ़ रहे हैं उनसे मैं सहमत भी हूँ, और यदि वीडियो किसी सही कानों तक पहुंच जाए तो मैं भाई निवेदन करूंगा कि इस लेवल का भाई पेपर ना सेट किया जाए। ओके, ये तो मतलब कातिलाना अंग्रेजी सेट कर दी भाई। 2018 का पेपर मैं देख रहा था, बहुत ही तरीके वाली अंग्रेजी सेट करी है और कहीं से ये सामान्य इंग्लिश नहीं है, ये तो स्पेशल इंग्लिश है, है ना। बात करी गई है जनरल इंग्लिश की, और जनरल इंग्लिश नहीं है, ये तो स्पेशल इंग्लिश है भाई। ये तो मतलब जो बारहवीं क्लास से सभी राज्यों के बच्चे पढ़ते हैं उनको इस लेवल की अंग्रेजी मिलती भी नहीं है बारहवीं क्लास तक में जनरल इंग्लिश की फॉर्म की जाए। चलिए खैर ये तो हो गई है इधर उधर की बातें। अब आते हैं सीधे सवाल पे। क्या भाई भाई क्या बात है सवाल में। देखिए सबसे पहला क्वेश्चन नंबर वन है, थोड़ा सा हिंट भी दूंगा मैं क्वेश्चन कैसे आता है। देखिए क्या क्या आने वाला है, किस तरीके की चीज़ें आने वाली है, ये भी सारी चीज़ें मैं आपको थोड़ी थोड़ी सी बता दूंगा। ओके, आप उनको नोट भी कर सकते हो कि क्या क्या आने वाला है। <clears throat> ओके देखिए <clears throat> सबसे पहले तो देखिए आपको एक फ्रेज आएगा और फ्रेज का जो है करेक्ट मीनिंग आपको पता चला है, मतलब एक तरीके की प्रोवर्ब है, है ना, वो आएगी और उसका आपको करेक्ट मीनिंग पता चलेगा। कह रहा है इंप्रूव द अंडरलाइन फ्रेज। हाँ, यहाँ पर आपके पास फ्रेज दी हुई है और इनको इंप्रूव करना है in the following sentence with the help of the given option. ठीक है ना, improve the underline phrase in the given sentence with the help of given option. Application for this position should be filled by next Saturday latest. तो आपके सामने कहा गया है कि ये आपके सामने एक दिया गया है कि इंप्रूव द अंडरलाइन फ्रेज, आपके सामने ये दी गई है phrase, okay, next Saturday latest. इसको फ्रेज को आपको सही करना है, मतलब आपको फ्रेजेस का ज्ञान पूरा का पूरा होना चाहिए। ठीक है ना, तो मैं एक लाइन इधर लिखे जाता हूँ कि क्या क्या आ रहा है, है ना। तो नंबर वन में तो भाई फ्रेजेस आ रही है, पी स्पेलिंग भी देख लें भाई, बहुत दिन हो गई है, P H R A S E, P H R A S E. Okay, तो फ्रेज का ज्ञान आपको होना चाहिए। फ्रेज आप पढ़ करके जाइए घर से। फ्रेज को हिंदी में बोलते हैं लोकोक्तियाँ, है ना, लोकोक्तियाँ जो होती हैं, मुहावरे जो होते हैं, लोकोक्तियाँ बोला जाते हैं इनको। हिंदी में तो लोकोक्तियाँ चलती हैं, इंग्लिश में इनको फ्रेज बोलते हैं। तो आपको फ्रेज पढ़ के जाना है, आपको गलत फ्रेज दे देगा और बोलेगा बताओ सही वाली फ्रेज कौन सी है। तो इसमें करेक्ट आंसर कौन सा है, by next Saturday latest. Okay, तो किसका करेक्ट आंसर है, next Saturday at the latest. इसका करेक्ट आंसर है A, next Saturday at the latest. Okay, मतलब मतलब next Saturday at the latest का मतलब होता है जितना जल्दी से जल्दी हो सके, ठीक है ना, जितना जल्दी से जल्दी हो सके इस फ्रेज का मतलब होता है। तो next Saturday at the latest, तो भाई साहब फ्रेज तो पढ़ लीजिए। चलिए अगला आ गया, देखिए इडियोम आ चुका है, इडियोम है ना, तो फ्रेज तो जान लीजिए, है ना, मुहावरे और लोकोक्तियाँ होती हैं। तो इडियोम देखिए, इडियोम आ चुका है, इडियोम का मेरे ख्याल से मुहावरे ही बोलते होंगे। जो हिंदी मीडियम के छात्र हैं मैं उनके लिए बता देना चाहता हूँ, फ्रेज को भाई वाक्यांश बोलते हैं। अभी मैंने फ्रेज लिखा था, फ्रेज को क्या बोलते हैं, वाक्यांश बोलते हैं ना, वाक्यांश बोलते हैं। और इडियोम को क्या बोलते हैं, इडियोम को बोलते हैं मुहावरे, है ना। लंबी सी बात को एक छोटी सी बात में कह दिया जाए, सौ चूहे खा के बिल्ली हज को चली, ओके, या नाचना आगे आगन टेढ़ा, इस तरीके के मुहावरे हिंदी में होते थे ना, इंग्लिश में भी मुहावरे होते हैं, उनको क्या बोलते हैं, इडियोम बोलते हैं, ठीक है ना। तो भैया आपको एक जेंटलमैन इंग्लिश के जैसे दो चीज़ें याद करके जानी है, कुछ कुछ देख के जाना, फ्रेज देख के जाना और इडियोम देख करके जाना, है ना। ये तो आपके पास में आएगा ही पेपर में। तो फ्रेज और इडियोम के बारे में बात कर रहा था। Choose the ones meaning which best expresses the idiom Hobson choice. तो बताना है कि हॉब्सन चॉइस का मतलब क्या हुआ करता है। भाई देखो क्या होता है कि हॉब्सन चॉइस का मतलब ये हुआ करता है, हिंदी में समझो कि मतलब तुम्हारे पास कोई चॉइस ना हो तो उसको बोलते हैं हॉब्सन चॉइस। जो दे दी गया, गया है तुम्हें स्वीकार करना पड़ेगा, ओके, उस चॉइस को बोलते हैं हॉब्सन चॉइस। तो क्या कह रहा है, a choice where you your fortune has already been decided before you exercise the choice, मतलब तुम्हारा पहले से ही भविष्य तय हो चुका है भाई, नहीं ऐसी बात तो नहीं है, okay. A situation in which you have no choice because you don't accept what is given, if you don't accept what is given you get nothing at all, मतलब तुमने यदि मना करने की कोशिश करी तो तुम जो पा रहे हो तुम वो भी खो दोगे, तुम्हारा सब कुछ चला जाएगा। तो करेक्ट आंसर है कि जहाँ पर तुम्हारे पास कोई चीज़ किसी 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 प्रकार की चॉइस ना हो उसको हम क्या बोलते हैं, ऑप्शन चॉइस। अगर आपने कोई और उसको भी एक्सेप्ट नहीं किया तो आपके पास जो है वो भी चला जाएगा, तो इसको हम क्या बोलते हैं, ऑप्शन चॉइस। तो ये भाई इडियोम है, इडियोम को याद करके जाने पड़ेंगे। काफ़ी सारे इडियोम आप पढ़ लीजिएगा इंग्लिश में, थोड़ा आपको फ़ायदा करेंगे। चलिए अब बात करते हैं, choose the word most nearly opposite in the meaning to the dilate. Okay, dilate का मतलब क्या होता है भाई, डिलेट का मतलब होता है चौड़ा। डिलेट का मतलब क्या होता है, चौड़ा, बड़ा, है ना। तो चौड़े का क्या होगा भाई, दुबला पतला, कॉन्ट्र, है ना, मतलब पतला सा, सिकुड़ता, सिकुड़ना टाइप का आपको बताना पड़ेगा। तो डिलेट तो होता है चौड़ा बड़ा, और इसका क्या होगा, सिकुड़ा। सिकुड़ा को क्या बोलते हैं इंग्लिश में, कॉन्ट्रैक्ट बोलते हैं। तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा, कॉन्ट्रैक्ट यानी कि फोर होगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। तो भाई साहब क्या आना है आपके पास में, अपोजिट आना है। तो मतलब अपोजिट कह लो, वोकेबुलरी कह लो, ये सारे के सारे किसके पार्ट हुआ करते हैं, ये सारे के सारे पार्ट होते हैं किसके, वोकेबुलरी के। मैं क्या कह रहा था भाई, अपोजिट कह लो और सिनोनिम कह लो, एंटोनिम कह लो, है ना। <clears throat> तो ये किसके पार्ट होते हैं? तो वो कैब के पार्ट हुआ करते हैं। तो वो कैब भाई आपकी शानदार होनी चाहिए, वो कैब आपकी शानदार होनी चाहिए। इसमें क्या आता है? इसमें साइनोनिम आता है, यानी कि पर्यायवाची बोलते हैं। इसमें एंटोनिम आता है, ओके, और साइनोनिम और एंटोनिम दोनों हुआ करते हैं, है ना। और इसमें एक और चीज़ आता है बेस्ट मैच। क्या बोलते हैं? बेस्ट मैच। तो हालांकि बेस्ट मैच भी एक तरीके का साइनोनिम ही हो गया। अब बाकी देखते जाइएगा वोकेबुलरी में क्या क्या किस तरीके की चीज़ें आती हैं। तो पहला पूछा गया है भाई, इसमें तो अपोजिट पूछ लिया गया है। तो डिलेट का अपोजिट क्या होता है? डिलेट का अपोजिट होता है चौड़ा, यानी कि कॉन्ट्रैक्ट, सॉरी मतलब कि सिकुड़ने वाला, यानी कि कॉन्ट्रैक्ट। चलिए अगला देखिए, कह रहा है choose the description that the best capture meaning of the word incorrigible. Okay, incorrigible का मतलब क्या होता है भाई साहब? इनकोरेजिबल का मतलब होता है कि कोई ऐसा इंसान जो कि जो है अपनी अपनी जो है आदतों में सुधार नहीं ला पा रहा है। कौन सी आदतें? गंदी आदतें। ओके, तो उसको बोलते हैं इनकोरेजिबल। ऐसी गंदी हरकतें, गंदी आदतें जिनमें सुधार नहीं ला जा सके, है ना, तो उसको क्या बोलते हैं? इनकोरेजिबल। जैसे है कि भाई उसके लिए स्मोकिंग जो है वो इनकोरेजिबल हो चुकी है, ओके, है ना, इनकोरेजिबल, ठीक ना, मतलब उसमें सुधार ना लाया जा सके, इनकोरेजिबल, तो उसको बोलते हैं अपन। यहाँ पे देखिए तो क्या है, ऑप्शन नंबर थ्री इसका करेक्ट आंसर है, having bad habits that can not be change और improved. Okay, having bad habits मतलब कुछ ऐसी गंदगी आदतें होना जिसमें कि आप मतलब सुधार ना ला सको, तो इसको अपन क्या बोलते हैं? इनकोरेजिबल बोलते हैं। चलिए अगला देखिए, identify the part of following sentence that may have error. तो भाई साहब अगला क्या पार्ट आ रहा है आपको? आपको अगला पार्ट आ रहा है एरर डिटेक्शन। तो भाई ये पार्ट तो मैं कहूँगा ये ग्रामर से रिलेटेड है, तो ग्रामर से रिलेटेड वाला पार्ट क्या है? Error detection. Okay, error detection. और एरर डिटेक्शन के लिए आपको पूरी पार्ट ऑफ स्पीच की जानकारी होनी चाहिए। ये बड़ा कठिन काम है, जिनको नहीं आता वो सिर पटक लेते हैं। पार्ट ऑफ स्पीच, <clears throat> okay, तो देख रहे हैं आप इंग्लिश बिल्कुल मतलब कहने को तो काय की जनरल इंग्लिश भाई, ये तो पूरा का पूरा खतरनाक खेल कर रखा है यहाँ पे। चलिए देखिए, identify the part of the following sentence that may have error. इसमें बताइए पार्ट में किसमें एरर? रोजेस ग्रो, मुझे तो कोई एरर नहीं दिख रही है। विद अबंडेंस अगेंस्ट दिस, है ना, रोजेस ग्रो, भाई अबंडेंस के साथ विद नहीं लगता है, अबंडेंस के साथ जो प्रपोजिशन लगता है वो इन इन लगता है, इन अबंडेंस, है ना। तो आपको ये भी पता होना चाहिए कि किसके साथ कौन सा प्रपोजिशन लगता है, है ना। तो in abundance against this old wall in this session, तो एक ही तो एरर होती है, तो भाई अपनी एक ही आ चुकी है, तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? ये वाला पार्ट इन अबंडेंस वाला, है ना। तो विद अबंडेंस नहीं होता है, क्या होता है? इन अबंडेंस होता है। तो एरर नंबर कौन सा आएगा? इन अबंड विद अबंडेंस वाला पार्ट जो है, है ना, कहाँ है इसके ऑप्शन कहाँ गए भाई? हम्म, अच्छा यही तो ऑप्शन है भाई, दूसरा नंबर ऑप्शन। ओके, तो क्या गोला लगाएंगे अपन आंसर शीट में? दूसरे नंबर पे गोला लगाएंगे। चलो आगे क्वेश्चन चलते हैं।
अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है? इंप्रूव the underline phrase. लो भाई फिर फ्रेज आ गई, फ्रेज को इंप्रूव करना मगर है ना, तो फ्रेज का ज्ञान तो होना चाहिए तब तो इंप्रूव कर पाओगे। तो improve the underline phrase in the following sentence with the help of the given option. Given option को देख करके आपको फ्रेज को इंप्रूव करना है। क्या कह रहा है भाई साहब? Raju seem to be living at someone remove. Okay, Raju seem to be living at someone remove from real reality. तो Raju seem to be living at some remove, है ना, लिविंग एट सम रिमूव। तो देखो भाई साहब यहाँ पे इसमें, इसमें ये ब्लैक लगा हुआ है, living at, at some remove, at some remove, ठीक है ना भाई साहब यहाँ पे लगा हुआ है, एट सम रिमूव पे लगा हुआ है, ठीक है ना। इसके ऊपर लाल कलर गोद दिया बच्चों ने तो दिख नहीं रहा। तो एट सम रिमूव पे आपके पास गोला लगा हुआ है। अब आपको बताना है कि फ्रॉम रियलिटी, है ना। तो देखिए इसमें क्या लगे, क्या होता है, आपने यदि पढ़ी हो फ्रेज तो एट सम रिमूव कुछ नहीं होता, होता है क्या, एट वन रिमूव। क्या होता है, एट वन रिमूव। तो इस फ्रेज में क्या आएगा, एट सर्टेन रिमूव बिल्कुल गलत है, एट वन रिमूव बिल्कुल सही है। तो इसका करेक्ट आंसर लिख लीजिए भाई, एट वन रिमूव मतलब ऑप्शन नंबर इसका पहला सही है। तो फिर से यहाँ पे कौन आ गई भाई, फ्रेज का पूरा पूरा ज्ञान आपको होना चाहिए, ठीक ना। जो इंपॉर्टेंट फ्रेजेस होती हैं उनको पढ़ डालिए भाई। चलिए बहुत बढ़िया है। अगला क्वेश्चन चलते हैं, क्वेश्चन नंबर सेवन। तो फ्रेज के मतलब कितने क्वेश्चन आ गए, फ्रेज के भाई साहब दो क्वेश्चन आ गए और इसके एक आ गए, मतलब तीन क्वेश्चन इसके हो गए, ठीक है ना। <clears throat> इडियम मुहावरे का भी एक क्वेश्चन हम लोगों ने देख लिया, मुहावरे का एक क्वेश्चन देख लिया, वोकैब का कितने क्वेश्चन देख लिए, वोकैब का अपन ने एक क्वेश्चन देख लिया और अपने ग्रामर का एरर डिटेक्शन का एक क्वेश्चन देख लिया। तो टोटल तीन एक चार एक पाँच, तीन दो पाँच और एक छः, छः क्वेश्चन देख लिए ना। तो सातवें पे हम लोग को होना चाहिए बिल्कुल, सातवें पे तो ऑलरेडी कर चुके हैं, मतलब एक क्वेश्चन कोई सा छूट गया है। हम्म, इडियम देख ली, <clears throat> लेटेस्ट से ये तो ये फ्रेज का भी था, ये भी तो अपोजिट था इसका। इनकोरेजिबल, हाँ इनकोरेजिबल क्या इसका था ये, अच्छा ये, ये इसका था, सिनोनिम का था। तो सिनोनिम का एक क्वेश्चन जो है वो छूट गया है, तो साइनोनिम का एक क्वेश्चन और हो चुका है। तो तीन एक चार एक पाँच और एक छः, हम्म, तीन तीन छः एक सात, सातवें क्वेश्चन पे हम लोग आ चुके हैं। आइए सातवां क्वेश्चन करते हैं, ये देखते हैं फिर किसका है। तो एक मतलब मोटा मोटा आंकड़ा लग जाएगा हम लोग को कि किससे पेपर आता है भाई। चलिए क्वेश्चन नंबर सेवन क्या कह रहा है, complete the following sentence by using the correct form of the verb, है ना। वर्ब का करेक्ट फॉर्म इस्तेमाल करके आपको जो है complete the following sentence using the correct form of the verb use in opposite, use in options given below. हाँ, complete the following sentence by using the correct form of the verb use in option. चलो ठीक है। I did not bring my wallet, मैं अपना वॉलेट नहीं लेके, डिडंट लेके मतलब आया था, मैं अपना वॉलेट नहीं लेके आया था, मैं अपना बटुआ नहीं लेके आया था। सिंस you invited मी, क्योंकि चूँकि तुमने मुझे इनवाइट किया था, है ना, invited me to lunch, lunch के लिए। I guessed you, है ना, मैं सोचा कि तुम, मैं सोचा कि तुम, क्या होगा भाई option, might have had some money on you, तुम्हारे पास कुछ पैसे होंगे, okay, might have had, had some money on you, okay. देखो भाई यहाँ पे एक तरीके से तुम्हारे पास कुछ रहे, पैसे रहे okay had given some money might given some money will have some money on you है ना? देखो भाई क्वेश्चन क्या है? पास्ट का है। क्वेश्चन क्या है? पास्ट का है। तो जो भाई, जो आपके पास में जो भी चीज़ें जाएँगी, अगला जो सेंटेंस जाएगा, वो पास्ट में आएगा। ये भाई साहब will have जा रहा है, ये बिल्कुल गलत, ये तो बिल्कुल ही सिरे से निकाल दो, ये तो हो ही नहीं सकता है। ओके ये you I guess you might given some money तुमने कुछ पैसा दे दिया होगा। अरे भाई, इससे अच्छा करेक्ट आंसर तो आपको क्या लग रहा है? You might had some money on you हाँ ये बड़ा शालीन सा लग रहा है, बड़ा डिसेंट लग रहा है। You might have तो यहाँ तो ऑक्सिलरी वर्ब हो गई। Had some money you might have तुम्हारे पास कुछ पैसे पड़े हुए थे। हैड सम मनी हैड यहाँ पे क्या कर रहा है? वर्ब मतलब पोजीशन के लिए वर्ब काम कर रही है। Had some money on you तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर वन ही होगा इसका करेक्ट आंसर इस पेपर में। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। तो भाई साहब यहाँ पर क्या आ चुका है ये? ये किस सेगमेंट से इसको हम पेपर कहेंगे? कंप्लीट the following sentence मतलब एक ग्रामेटिकल पार्ट का है, एक तरीके से एरर डिटेक्शन का ही क्वेश्चन है ये, है ना? इसमें एरर पकड़नी है तो ये भी अपने पास में एक और क्वेश्चन एरर का आ चुका है। चलिए क्वेश्चन नंबर आठ हो चुके हैं, सात हो गए। अब आठवें की तरफ़ चलते हैं। चलिए देखिए क्वेश्चन नंबर है अगला। Complete the following sentences by using the correct form of the verb. Verb की करेक्ट फॉर्म अपन को यूज करनी है। ओके, मतलब ग्रामर का क्वेश्चन है। Use the option given below. She was too nervous, she was too nervous मतलब वो बहुत ज़्यादा नर्वस थी, उदास थी, व्यथित थी, परेशान थी। Speak before such a large audience मतलब बहुत सारे लोगों के पहले। And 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 has to be prompted, has to be prompted, was prompted, had to be prompted, prompt prompt कह लो, और will be prompt, ठीक है ना। देखो कहाँ कहाँ शुरू कहाँ से हो रहा, वॉज से शुरू हो रहा है। ओके, मतलब पुरानी बात की जा रही है, मतलब ये घटना जो है ये बहुत पहले कोई सुना जो रहा है ये उसके बहुत पहले की सुना रहा है। शी वॉज टू नर्वस, वो बहुत नर्वस थी बोलने के पहले। ओके, तो भाई जब पुरानी बात की जा रही है, जब पुरानी बात की जा रही है तो इसका मतलब जो कुछ होगा वो उसके और पहले होगा, मतलब वो और पीछे जाएगा, है ना। तो क्या कहाँ पे जाएगा, यहाँ पे ये जाएगा अपने पास परफेक्ट में। ओके, तो वॉज प्रॉम्प्ट नहीं आएगा, will be prompt तो कतई नहीं आएगा। ओके, हैज़ टू प्रॉम्प्ट तो प्रेजेंट में चला जाएगा। अपने पास क्या बच गया, had to be prompt. Had to be prompt मतलब उसमें प्रॉम्प्ट किया जाना था, मतलब प्रॉम्प्ट मतलब कि उसे थोड़ा थोड़ा सा इनकरेज, उत्साहित करा जाना, उसको थोड़ा सा उस पर दिलासा देना, दिलासा देना तो नहीं कहेंगे, उसका उत्साहवर्धन किया जाना था। तो has to be, had to be prompt, तो ये है। तो देखो यार अंग्रेजी में क्या हुआ करता है ना, आप ये नहीं सोचा करो कि हम सीधे जाके एक लगाएँ, ये पकड़ा करो कि चार में से गलत कौन से हैं, ठीक है ना। लगभग लगभग आंसर, हालाँकि सामान्य बोलचाल की भाषा में तुम है ना हैज़ टू बी प्रॉम्प्ट बोल दोगे तो आंसर तो वही समझेगा इंसान, मगर ग्रामर के रूल की धज्जियाँ नहीं उड़ा सकते। ये देख रहे हो कि किस लेवल की इंग्लिश आई है। तो यहाँ पर एक और ले लो भाई साहब, ग्रामर का एक और क्वेश्चन आ गया ना। हम्म, तो एक तरीके से ग्रामर का एक और क्वेश्चन आ गया। चलिए अगला क्वेश्चन चलते हैं। हम्म, अगला क्वेश्चन है भाई साहब, choose the words phrase that give the best meaning to the underline sentence. तो कह रहा है your finding are original but you haven't formalised yourself with the nomenclature of the specimen. तो यहाँ पर नॉमेनक्लेचर के ऊपर क्या लगी हुई है, लाइन लगी हुई है, और आपको बताना नॉमेनक्लेचर का मीनिंग क्या है। चूज the word phrase जो इसकी मीनिंग दे रहा है। Value, system of classifying things, system of naming things. तो नॉमन से नेमिंग जुड़ रहा है तो वाकई बात है, और जो लोग केमिस्ट्री पढ़े होंगे वो जानते ही होंगे नॉमेनक्लेचर क्या होता है, नामकरण होता है, है ना। तो करेक्ट आंसर क्या होगा, system of naming things. Okay, तो ये भी किसका क्वेश्चन था, ये भी वोकैब का था। जिन लोगों ने वोकैब पढ़ के गए उनको तो बन जाएगा, और जिनको नहीं पढ़ के गए वोकैब भाई उनके तो बारह बज जाएँगे। चलो भाई खैर आगे आ जाते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, फिर से वोकैब का क्वेश्चन आ गया। Choose the right description of the word marginalia. अब देखो भाई वोकैब आपकी बहुत तगड़ी होनी चाहिए, मतलब रुला देगा ये क्वेश्चन। अगर मतलब क्या मतलब कुछ भी कह रहे हो यार, इतना कठिन क्वेश्चन दे रहे हो भाई साहब यार, मतलब मजाक बना रखा है यार, ये क्या है, मतलब ये तो अत्याचार हो गया साफ साफ लोगों के ऊपर ना, इतना कठिन क्वेश्चन है ना। मतलब इंग्लिश का जो पढ़ा है यार वो तो बन जाएगा, मगर जो चौबीस घंटा math physics केमिस्ट्री में डूबा हुआ वो कैसे कर पाएगा, है ना। तो चलिए देखिए, और ऊपर से इसमें कंपलसरी कर दिया था दस में से पाँच नंबर पाना, ये तो बड़ी गड़बड़ हो गई। चलिए देखिए क्या करते हैं, मार्जिनेलिया का मतलब क्या होता है। मार्जिनेलिया का मतलब होता है जैसे आप कोई किताब पढ़ रहे हो और किताब पढ़ते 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 कोई लाइन आती है और खुद आप यहाँ पे थोड़े से नोट्स बना देते हो ना, लाइन के मार्जिन के बीच में, जगह के बीच में, तो इसको बोलते हैं क्या, <clears throat> मार्जिनेलिया, है ना। तो मार्जिनेलिया क्या होगी, एक तरीके से नाउन होगी ये, मार्जिनेलिया नाउन है, और बताना है मार्जिनेलिया तो क्या, notes written in the margin of a book और डॉक्यूमेंट you have read. तो क्या होता है, जो मार्जिन होते हैं बुक्स के और डॉक्यूमेंट जो होते हैं उनके जो बीच में जो गैप होता है ना, उसको बोलते हैं अपन मार्जिनेलिया। तो चलिए खैर ये थे दस क्वेश्चन 2018 के, इसको मैंने बड़े डिटेल के साथ कराया। आने वाली वीडियो में दो हज़ार, दो हज़ार अठारह की हिंदी भी कराऊंगा। फिलहाल के लिए देखिए यहाँ पर कितने क्वेश्चन आ चुके हैं यहाँ पे। ओके, तो ये भी अपना क्वेश्चन किससे आया था, वो कैप से ही आया था। तो तीन एक चार पाँच छः सात आठ नौ दस, एक ज़्यादा लिख दिया मैंने। ओके, तो दस क्वेश्चन थे, तो देख लिया आपने मेनली क्या प्रभावित कर रही है आपको, एक तो आपको एरर डिटेक्शन प्रभावित कर रही है, ओके, और एक आपको क्या है भाई साहब, एक चार क्वेश्चन आपके किससे आए हैं, वो कैप से आए हैं। चार क्वेश्चन आपके आए हैं वो कैप से, okay, and mainly idioms and phrase, मतलब कुल मिला के आपकी वो कैप शानदार होनी चाहिए। अगर आपकी वो कैप शानदार है तो आप पेपर ले जाओगे भाई। भाई ये देखो, फिर इसके बाद ये क्या है, ग्रामर वाला पार्ट तो चलो गलत हो गया, सही हो गया, वो आपकी किस्मत के ऊपर है, जितना पढ़ के गए उतनी कर पाओगे। बट वो कैप वाला पार्ट जो है आपका ज़बरदस्त होना चाहिए। मतलब कुल मिला के KVS किस पे खेल रहा है, वो कैप पे खेल रहा है। ओके, क्योंकि इडियोम्स फ्रेज भाई रट के गए हो तो पता होगा, नहीं तो नहीं होगा। मुहावरे रट के गए हो तो पता होगा तो नहीं होगा। सिनोनिम एंटोनिम और बेस्ट मैच देखे हैं तो पता होगा, नहीं तो नहीं होगा। भाई इसमें तो फंडे लग जाएंगे आपके ग्रामर में, मगर इसमें कोई फंडे लगने वाली बात ही नहीं, इसको तो आपको घर से पढ़ के जाना पड़ेगा। चलिए दोस्तों, तो इतने के लिए ही ख़त्म करते हैं यहाँ पर इस वीडियो को। अगले वीडियो में फिर से मिलेंगे, तब तक के लिए आज्ञा दीजिए। जय हिंद, जय भारत, नमस्कार।